हेलो साथियों, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि आज हम CO2 के बारे में यहाँ से बात करने वाले हैं कि CO2 gas से रिलेटिव प्रतियोगी परीक्षा में हमें किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन सभी बातों पर वन बाय वन करके हम यहाँ से चर्चा करने वाले हैं। बशर्ते आप मेरे साथ वीडियो में धैर्यपूर्वक एंड, एंड तक बने रहिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं CO2, जिसे हम कहते हैं क्या, कार्बन डाइऑक्साइड गैस कहते हैं। कौन सी गैस कहते हैं? Carbon dioxide gas, CO2 gas जिसे हम कहते हैं। देखो, सबसे पहले यदि CO2 के बारे में यदि आपसे पूछा जाए तो सबसे पहला क्वेश्चन तो आपको एग्जाम में ये पूछा जाता है कि CO2 gas वायुमंडल में कितने परसेंट में मौजूद रहती है। जैसे कि ऑक्सीजन 21% होती है, नाइट्रोजन 78% होती है। उसी प्रकार से यदि CO2 के बारे में पूछा जाए तो CO2 gas वायुमंडल में, CO2 gas वायुमंडल में, वायुमंडल में 0.03% होती है, वायुमंडल में 0.03% पाई जाती है, ठीक है ना, पाई जाती है, 0.03 पाई जाती है। इसके अलावा यदि एग्जाम में हमें CO2 के परमाणु द्रव्यमान के बारे में पूछा जाए, CO2 का परमाणु द्रव्यमान, CO2 का परमाणु द्रव्यमान यदि एग्जाम में पूछा जाता है तो वो भी आप यदि मेरे साथ पिछले वीडियोस में कंटिन्यू बने हुए थे तो अभी इसका द्रव्यमान भी आप यहाँ से निकाल सकते हैं। कार्बन, कार्बन का द्रव्यमान कितना होता है? 12, जबकि कार्बन यहाँ कितना है? 1, तो यहाँ 1 तो कितना जोड़ेंगे? 12। ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान होता है कितना? 16। यहाँ CO2 oxygen कितने हैं? 2 हैं, तो दो परमाणु, दो से गुणा करना होगा एक ऑक्सीजन के परमाणु द्रव्यमान को। एक ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान 16 था तो यहाँ 2 है तो 16 दुआ कितना? 32। 12 और 32 कितना होता है? 44। तो CO2 का परमाणु जो द्रव्यमान होता है वो कितना होता है? 44 होता है। रेलवे के पेपर में पूछा गया है क्वेश्चन कि CO2 का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है, तो CO2 का परमाणु द्रव्यमान आप बता सकते हैं कि CO2 का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है? 44 होता है। CO2 का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है? 44 होता है। इसी के साथ ये जो CO2 जो है होती है, CO2 जो गैस है, ये CO2 gas एक ग्रीन हाउस गैस होती है। क्या होती है? यह गैस, यह गैस, यह गैस एक ग्रीन हाउस गैस है। यह गैस एक ग्रीन हाउस गैस होती है, ग्रीन हाउस गैस होती है।
ग्रीन हाउस गैस होती हैं। अब ग्रीन हाउस गैस क्यों है देखो, क्योंकि CO2 की बढ़ी हुई सांद्रता जो होती है वो पृथ्वी के तापमान को बढ़ा देती है, और पृथ्वी के तापमान को बढ़ाने वाली जो गैसें होती हैं उन्हीं को हम ग्रीन हाउस गैसें कहते हैं। ऐसे आपने ग्रीन हाउस के टॉपिक में भी पढ़ ही लिया होगा। तो नेक्स्ट यहाँ से हम यहाँ से लिखेंगे क्या कि CO2 की बढ़ी हुई मात्रा, CO2 की बढ़ी हुई मात्रा, बढ़ी हुई मात्रा, बढ़ी हुई मात्रा पृथ्वी के तापमान को, पृथ्वी के तापमान को, तापमान को बढ़ाती है या पृथ्वी के तापमान में, पृथ्वी के तापमान में वृद्धि करती है, पृथ्वी के तापमान में वृद्धि करती है, पृथ्वी के तापमान में क्या करती है, वृद्धि करती है, ठीक है ना। इसी कारण इसे प्रमुख क्या कहा जाता है, ग्रीन हाउस गैस भी कहा जाता है। यदि ग्रीन हाउस गैसों के बारे में आपसे पूछा जाए तो वो आप यहाँ से बता सकते हैं कि वे गैसें जो पृथ्वी के तापमान को बढ़ाती हैं, वृद्धि करती हैं, उनको ग्रीन हाउस गैसें कहते हैं। और उन्हीं ग्रीन हाउस गैसों में एक गैस आती है कौन सी, CO2, जैसे होने को तो CH4 methane भी होती है। इसके अलावा देखो सभी जो सजीव होते हैं, सभी सजीव श्वसन की क्रिया के दौरान कौन सी गैस का उपयोग करते हैं, ऑक्सीजन गैस का उपयोग करते हैं। लेकिन श्वसन की प्रक्रिया के फलस्वरूप वायुमंडल में कौन सी गैस को ज्यादा मात्रा में छोड़ते हैं, वो छोड़ते हैं किसको, CO2 को छोड़ते हैं। तो ऐसा आप लोग यहाँ से लिख सकते हैं कि सभी सजीव, सभी सजीव, सभी सजीव CO2 को श्वसन की प्रक्रिया के रूप में, श्वसन की प्रक्रिया में, प्रक्रिया के द्वारा, प्रक्रिया के द्वारा निर्मित करते हैं या श्वसन की प्रक्रिया के दौरान निर्माण करते हैं, निर्माण करते हैं, निर्माण करते हैं। इसके अलावा देखो दूसरा, दूसरा इसका, दूसरी इसकी बात ये होती है, पहली बात तो हमने यहाँ से जान ली है कि सभी सजीव CO2 श्वसन की प्रक्रिया के द्वारा निर्माण करते हैं। सभी जो सजीव होते हैं श्वसन की प्रक्रिया के दौरान किसको निर्माण करते हैं, किसका निर्माण करते हैं, CO2 का निर्माण करते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये होता है कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में CO2 गैस का क्या किया जाता है उपयोग, और बाई प्रोडक्ट के रूप में ऑक्सीजन गैस का क्या किया जाता है, उत्पादन किया जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्रतियोगी परीक्षाओं में बहुत बार पूछा गया है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में कौन सी गैस का उपयोग, CO2 का उपयोग, कौन सी गैस का उत्पादन, ऑक्सीजन गैस का उत्पादन। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में।
प्रकाश संश्लेषण की, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में CO2 गैस का CO2 गैस का उपयोग किया जाता है, CO2 गैस का उपयोग किया जाता है, किया जाता है, जबकि जबकि O2 गैस का, ऑक्सीजन गैस का उत्पादन किया जाता है। क्या किया जाता है? उत्पादन किया जाता है, उत्पादन किया जाता है। ऐसा आप लोग यहाँ से ध्यान रखें। प्रतियोगी परीक्षा में बहुत बार आपको ये डिक्टो लाइन पूछी जाती है कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में कौन सी गैस का उपयोग किया जाता है, CO2 का, और बाई प्रोडक्ट के रूप में कौन सी गैस को निर्मित किया जाता है, ऑक्सीजन गैस का वहां से निर्माण किया जाता है। इसी के साथ एक बात और आप यहां से ध्यान रखें कि जैसे कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में CO2 गैस का क्या किया जाता है, उपयोग किया जाता है। यदि क्या होगा, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया बंद हो जाए, यानी कि जो सारी की सारी जो वनस्पतियां हैं, ये वनस्पतियां यदि नष्ट हो जाती हैं तो कौन सी गैस की मात्रा बढ़ जाएगी, CO2 की मात्रा बढ़ जाएगी, क्योंकि अब इसका कोई उपयोग नहीं होगा। और कौन सी गैस की मात्रा में कमी हो जाएगी, ऑक्सीजन की मात्रा में तो क्या हो जाएगी, कमी, और CO2 की मात्रा में क्या हो जाएगी, वृद्धि। किस क्रिया में हमने ऐसे कहा है यहां से कि यदि सारी की सारी वनस्पतियां नष्ट हो जाएं तो CO2 की मात्रा तो क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, और ऑक्सीजन की मात्रा में क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि यदि पृथ्वी पर उपस्थित पृथ्वी पर उपस्थित पृथ्वी पर उपस्थित सभी वनस्पतियां सभी वनस्पतियां पृथ्वी पर उपस्थित सभी वनस्पतियां नष्ट हो जाएं, नष्ट हो जाएं तो नष्ट हो जाएं तो जाएं तो पृथ्वी पर उपस्थित सभी वनस्पतियां नष्ट हो जाएं तो CO2 की मात्रा CO2 की मात्रा बढ़ जाती है, CO2 की मात्रा बढ़ जाती है, जबकि CO2 की मात्रा बढ़ जाती है, जबकि ऑक्सीजन मात्रा में O2 की मात्रा में O2 की मात्रा में O2 की मात्रा में कमी होती है, O2 की मात्रा में कमी होती है, O2 की मात्रा में क्या होती है, कमी होती है, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण क्रिया में CO2 का क्या किया जाता है, उपयोग। जब वनस्पति नहीं होगी तो उसका उपयोग कहां से होगा, इस कारण CO2 की मात्रा तो बढ़ जाएगी, और ऑक्सीजन गैस का उत्पादन होता है प्रकाश संश्लेषण क्रिया के द्वारा। यदि वनस्पतियां नहीं होंगी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होगी, और यदि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होगी तो ऑक्सीजन की मात्रा वायुमंडल में नहीं बढ़ पाएगी, इस कारण उसकी क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी, CO2 की मात्रा क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। ये थे CO2 से रिलेटिव इंपॉर्टेंट पॉइंट। और इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं। देखो CO2 जो गैस होती है, यदि इस CO2 गैस को चूने के पानी में प्रवाहित करवा करवा दिया जाए तो चूने का जो पानी है वो दुधिया हो जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डिक्टो यहां से रेलवे के पेपर में पूछा गया सवाल है कि यदि चूने के पानी में CO2 गैस को प्रवाहित कर दिया जाए तो चूने का पानी कैसा हो जाता है? दुधिया हो जाता है। तो यदि यदि CO2 गैस को CO2 गैस को CO2 गैस को चूने के पानी में के पानी में पानी में प्रवाहित कर दिया जाए, प्रवाहित कर दिया जाए, कर दिया जाए तो कर दिया जाए तो चूने के पानी का के पानी का रंग, चूने के पानी का रंग दुधिया हो जाता है, दूध के समान हो जाता है, दुधिया हो जाता है, दुधिया हो जाता है, दुधिया हो जाता है। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट था, प्रतियोगी परीक्षाओं में आपको यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि चूने के पानी का रंग दुधिया हो जाता है किस गैस के प्रवाहित करने पर, किस गैस के प्रवाहित करने पर? CO2 गैस को, CO2 गैस को यदि चूने के पानी में प्रवाहित कर दिया जाए तो चूने का पानी कैसा हो जाएगा? दूधिया रंग का हो जाएगा। तो ऐसा यदि आगामी एग्जाम में भी आपको क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो सब लोग आप यहाँ से बता सकते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट देखो, जो आपके पास जो बर्फ जो होती है, इस बर्फ को हम कहते हैं ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड का जो ठोस रूप होता है वो बर्फ के समान होता है। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड बर्फ के समान होती, बर्फ के समान होती है, समान होती है, बर्फ के समान होती है, जिसे सूखी बर्फ भी कहा जाता है। जिसे क्या कहा जाता है? जिसे सूखी बर्फ भी कहा जाता है, जिसे शुष्क बर्फ भी, जिसे शुष्क बर्फ भी कहा जाता है, शुष्क बर्फ भी कहा जाता है, बर्फ भी कहा जाता है। इसके अलावा देखो, किण्वन की प्रक्रिया के बारे में आपने नाम सुना होगा। जो किण्वन की जो प्रक्रिया होती है, इस किण्वन की प्रक्रिया के द्वारा भी किस गैस का उत्पादन होता है? किण्वन की प्रक्रिया के द्वारा भी CO2 का क्या होता है? उत्पादन होता है। किण्वन की क्रिया में भी, किण्वन की क्रिया में, किण्वन की क्रिया में CO2 गैस का, CO2 गैस का उत्पादन होता है। किण्वन की क्रिया में भी कौन सी गैस का उत्पादन होता है? CO2 गैस का उत्पादन होता है। इसके अलावा देखो जो डबल रोटी होती है, जो ब्रेड वगैरह होते हैं, ये ब्रेड वगैरह फूलते हैं किसके द्वारा? CO2 गैस के कारण ही फूलते हैं। जैसे इनो हो गया, इस इनो को पानी में डालते ही उसमें बुलबुले समान गैस निकलती है, वो भी CO2 के कारण ही निकल पाती है। सबसे पहले तो हम डबल रोटी के बारे में लिखेंगे कि डबल रोटी की फुलावट के लिए कौन जिम्मेदार होती है? CO2 गैस ही जिम्मेदार होती है। डबल रोटी के डबल रोटी के फुलाने के फुलाने के लिए CO2 गैस CO2 गैस उपयुक्त होती है, उपयुक्त होती है, गैस उपयुक्त होती, ठीक है ना। फिर हमने इनो के बारे में भी यहाँ से जाना था कि यदि पानी के गिलास में जैसे ही हम इनो डालते हैं तो उस इनो में, इनो जो पानी का गिलास था उस पानी के गिलास से बुलबुलों के रूप में गैस बाहर निकलती है, वो गैस भी होती है कौन सी? CO2 गैस ही होती है। चलिए तो उसको भी हम यहाँ से लिखते हैं। पानी के गिलास में, पानी के गिलास में इनो डालने पर, इनो डालने पर CO2 गैस निकलती है, CO2 गैस निकलती है, CO2 गैस निकलती है। इसके अलावा देखो और हम यहाँ से लिखेंगे, देखो इनो के पानी के गिलास में यदि इनो डाला जाता है तो उस इनो के डालने पर कौन सी गैस निकलती है? CO2 गैस निकलती है। और इस CO2 गैस को, जैसे कि मैंने आपको पहले भी पिछले वीडियोस में भी आपको बताया था कि ऑक्सीजन जो गैस होती है वो ईंधनों को जलाने के लिए जिम्मेदार होती है। किसी भी ईंधन को या किसी भी वस्तु को तेज जलने से रोकती है कौन? नाइट्रोजन गैस रोकती है। और किसी भी आग पर काबू पाया जाता है CO2 गैस के द्वारा, यानी कि आग को बुझाया जाता है CO2 गैस के द्वारा। इसी कारण अग्निशामक जो यंत्र होते हैं, इन अग्निशामक यंत्रों में CO2 गैस का उपयोग किया जाता है, फोमदार CO2। उसमें सोडियम बाइकार्बोनेट का प्रयोग भी किया जाता है, क्योंकि सोडियम जो बाइकार्बोनेट होता है जैसे ही अम्ल के संपर्क में आता है तो CO2 गैस को उत्पन्न करता है। तो ऐसा आप यहां से लिख सकते हैं कि CO2 गैस, CO2 गैस का उपयोग, CO2 गैस का उपयोग आग बुझाने के रूप में किया जाता है। CO2 गैस का उपयोग आग बुझाने के रूप में किया जाता है। आग बुझाने के लिए, आग बुझाने के लिए अग्निशामक यंत्र में किया जाता है। आग बुझाने के लिए अग्निशामक अग्निशामक यंत्र में, अग्निशामक यंत्र में किया जाता है, अग्निशामक यंत्र में किया जाता है, ऐसा आप यहाँ से बता सकते हैं। आग को बुझाया जाता है CO2 के द्वारा, आग को जलाया जाता है ऑक्सीजन के द्वारा, आग को तेजी, जैसे कि किसी भी वस्तु को तेज जलने से रोकती है कौन सी, नाइट्रोजन गैस रोकती है। तो ऐसा आप लोग यहाँ से बता सकते हैं, ठीक है ना। इसके अलावा देखो हमने ऐसे इसकी, इसके बारे में ऐसे चर्चा कर ही लिया कि इसका उपयोग कहाँ कहाँ करते हैं। एक उपयोग और आप यहाँ से जान लें, कोल्ड ड्रिंक की जो बोतल आती है, इस कोल्ड ड्रिंक की बोतल में जैसे ही आप उसका ढक्कन खोलते हो पार्टी सार्टी में, तो जैसे ही उसको ढक्कन खोलते हो तो छिस की आवाज आती है, तो वो होती है कौन सी गैस निकलती है वहां से, उस बोतल में CO2 गैस बाहर निकलती है। तो कोल्ड ड्रिंक की जो बोतल होती है, इस कोल्ड ड्रिंक की बोतल में भी कौन सी गैस का उपयोग किया जाता है, CO2 गैस का उपयोग किया जाता है, ऐसा आप यहाँ से लिख सकते हैं, ठीक है ना। कोल्ड ड्रिंक की बोतल में, कोल्ड ड्रिंक की, कोल्ड ड्रिंक की बोतल में, बोतल में CO2 गैस को भरा जाता है, CO2 गैस को भरा जाता है, CO2 गैस को भरा जाता है, CO2 गैस को भरा जाता है। इस प्रकार मेरे साथ इस छोटे से वीडियो में शुरू से यहाँ तक यदि कंटिन्यू बन, बने होंगे तो आप CO2 से रिलेटिव बहुत सारे फैक्ट यहाँ जान पाए हैं। अब हम उन प्रश्नों की तरफ चलते हैं जो प्रतियोगी परीक्षा में कार्बन डाइऑक्साइड से संबंधित आपको एग्जाम में पूछे गए हैं। आगामी एग्जाम में फिर से आपको दोबारा पूछे जा सकते हैं। चलिए तो इसी प्रकार एक नंबर के क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिया गया है कि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रतिशत, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का परसेंट कितना बताया था, 0.03% आपको बताया गया था। एलडीसी की एग्जाम में 2018 में ये आपको क्वेश्चन पूछा गया था। इससे पहले भी ये बहुत सारी एग्जाम में पूछा गया है, आगामी एग्जाम में भी आपको पूछा जा सकता है। तो ध्यान रखें, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन 78% आपको पता चल चुका है। ऑक्सीजन O2 जो गैस है, इस O2 गैस के बारे में आपने जान लिया 21%, और CO2 गैस के बारे में भी आपने जान ही लिया है 0.03% के रूप में पाई जाती है। तो सही जवाब सी आपका सही जवाब होता। देखो अगला क्वेश्चन भी इसी प्रकार है, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का परसेंट कितना है, लेकिन ऑप्शन थोड़े से आपको यहां से ढूंढने थे कि इसका सही जवाब यहां से कौन सा लगाते। चलिए तो बताइएगा देखें कि इसका सही जवाब क्या होने वाला है, 10 होगा या 5 होगा या 7 होगा। देखो जब आपको ऐसे पता था ना कि इसका परसेंट 0.3% होता है, तो मान लो ऑप्शन में आपको नहीं भी मिल रहा था ना, यदि आप तुक्का भी लगाना चाहते थे तो ये तो ऑप्शन देखो कट ही चुके थे आपके पास। सही जवाब होता डी होता। ये डी कथन ऐसे कहना चाहता है कि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की परसेंट मात्रा एक से कम होती है, एक से क्या होती है, कम होती है। तो बिल्कुल सही लिखा हुआ है कि इसकी मात्रा होती है 0.3% होती है और जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो जो तीन है वो एक से कम ही है। यही बात आपको डी ऑप्शन में दी गई थी। तो इस प्रकार का प्रश्न भी आपको ऑप्शन को बदल के एग्जाम में पूछा गया है, तो इस बात का भी आप यहां से ध्यान रखें कि कार्बन डाइऑक्साइड की प्रतिशत मात्रा एक से कम होगी, बिल्कुल एक से कम होगी, क्योंकि इसकी प्रतिशत मात्रा 0.03% होती है, जो कि एक की तुलना में काफी हद तक कम है। ठीक है ना, जवाब बताते कौन सा, डी आप यहां से जवाब बता सकते हैं। चलिए तो एक बेहतरीन प्रश्न पे और हम यहां से चर्चा करते हैं कि शीतल पेय पदार्थ, शीतल पेय मतलब अभी आपको बताया था ना, कोल्ड ड्रिंक की जो बोतल होती है पार्टी सार्टी में आप खोलते हैं, उस बोतल में जैसा ही आप ढक्कन खोलते हो तो उसमें आवाज आती है, तो वो आती है CO2 गैस की। कौन सी आती है? CO2 गैस की। तो शीतल पेय पदार्थ, शीतल पेय बनाने के लिए कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? तो कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस का उपयोग किया जाता है। चलिए तो एक बेहतरीन क्वेश्चन की तरफ और मैं आपको लेके चलता हूं। यहां से पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सी वायुमंडलीय गैस हरित गृह प्रभाव हेतु उत्तरदायित्व होती है? हरित गृह प्रभाव के लिए उत्तरदायित्व यानी कि ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए CO2 अभी आपको चर्चा में लाई थी, चर्चा में लाया था मैं आपके लिए कि CO2 और CH4 methane ये दोनों जो गैसें होती हैं वो इनके अलावा भी होती हैं, लेकिन यहाँ ऑप्शन में हमें दो ही गैसें मिल रही थी, कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन। ये दोनों की दोनों जो गैसें हैं ये ग्रीन हाउस के लिए उत्तरदायी होती हैं। बाकी ऑक्सीजन, ऑक्सीजन को जब हमने पढ़ा था तो कुछ इस प्रकार की बातें हमने नहीं पढ़ी थी, ना ही नाइट्रोजन पे हमने चर्चा की थी कि ये दोनों की दोनों जो गैसें हैं वो ग्रीन हाउस के लिए उपयुक्त नहीं होती हैं। बाकी CH4 और CO2 दोनों ग्रीन हाउस के लिए जिम्मेदार होती हैं। तो इस प्रकार आप यहाँ से जवाब बता सकते थे एक और दो, यहाँ ए ही ऑप्शन में आपको मिल रहा था, इस प्रकार जवाब होता ए, आप सही जवाब को टिक कर सकते थे। चलिए तो एक बेहतरीन क्वेश्चन और आपके सामने आ चुका है कि निम्नलिखित में से किस गैस की प्रतिशत मात्रा वायुमंडल में सबसे कम है। आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन चार ऑप्शनों में बताना था कि कौन सी गैस वायुमंडल में सबसे कम मात्रा में पाई जाती है। इन चारों की तुलना में नाइट्रोजन, नाइट्रोजन तो N2 जो होती है वो तो 78% होती है और वो भी सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। और दूसरे नंबर पर पाई जाने वाली जो गैस होती है वो होती है O2, जिसका परसेंट होता है 21%, जिसे कहते हैं क्या, ऑक्सीजन। तो क्या कहते हैं, ऑक्सीजन कहते हैं। दो हो गए, दो ऑप्शन यहां से कट चुके। तीसरी बात, बी जो ऑप्शन, बी ऑप्शन में लिखा गया है आपके पास कौन सी, कार्बन डाइऑक्साइड। कौन सी गैस लिखी गई है, कार्बन डाइऑक्साइड CO2, जिसको आप जानते हो कि 0.03% पाई जाती है। कौन सी, CO2। और आर्गन जो गैस होती है, आर्गन गैस, ये आर्गन गैस 0.93% पाई जाती है। अब आप मेरे को ये बताओ, आपका जवाब CO2 होता या आर्गन होता, यानी कि 0.03 कम है या 0.93 कम है? तो इनमें तो आप तुलना कर ही पाते होंगे कि दोनों में से कम कौन है, क्योंकि कम वाला हमें पूछा गया है। तो पॉइंट तिरानवे की तुलना में पॉइंट जीरो तीन कम है, तो सही जवाब कार्बन डाइऑक्साइड होता कि कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस है वो चारों ऑप्शनों में सबसे कम मात्रा में वायुमंडल में उपस्थित होती है। चलिए तो एक बेहतरीन क्वेश्चन पे और हम यहाँ से चर्चा करते हैं कि जब इनो लवण को जल में डाला जाता है तो बुलबुले बनते हैं, किसके कारण बनते हैं? CO2 के कारण बनते हैं। सही जवाब बी, आप सही जवाब को यहाँ से बता सकते थे। चलिए एक बेहतरीन क्वेश्चन और आपके सामने है कि चूने के पानी को दुधिया करने वाली गैस कौन सी? अब देखो कई बार ऐसे आप कंफ्यूज में चलते होंगे कि ये नंबरिंग थोड़ी आगे पीछे आ रही है। तो ये नंबरिंग आती है जो आपको गैसों से रिलेटिव जो इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन दिए गए थे, आपने टेलीग्राम से लिया होगा, अन्य किसी प्लेटफॉर्म से लिया होगा, आप कैसे भी किसी भी प्रकार से यदि आपने मेरे द्वारा प्रोवाइड किए गए साइंस के जो नोट्स हैं वो यदि आपने प्राप्त कर रखे होंगे तो आपको ये गैसों के टॉपिक में ऐसा क्वेश्चन मिल ही पा रहा होगा। इस कारण बीच-बीच में जैसे कि आपको गैसों से, जिस गैस से रिलेटिव हमने बात की है उस गैस से संबंधित आपको किस प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया है, तब वहां से लेके उन प्रश्नों को यहाँ से हम चर्चा में लाए हैं। चूने के पानी को दुधिया करने वाली गैस होती है कौन सी? जैसे ही चूने के पानी में हम CO2 गैस को प्रवाहित करते हैं तो चूने का पानी कैसा हो जाता है? दुधिया हो जाता है। इस प्रकार ए आप यहाँ से सही जवाब बता सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न पे चर्चा करते हैं। अगला प्रश्न पुलिस के एग्जाम में पूछा गया है 2014 में, 2011 में कि अग्निशामक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है। अग्निशामक जो यंत्र होता है जिसमें, जिसका प्रयोग आग को बुझाने के लिए किया जाता है, तो आग को बुझाने के लिए जिम्मेदार जो गैस होती है वो होती है CO2। और जो अग्निशामक जो यंत्र होते हैं इनमें फोमदार CO2 भरी जाती है, मतलब झागदार CO2 भरी जाती है। CO2 का मतलब कार्बन डाइऑक्साइड भरी जाती है। तो ए आप यहाँ से सही जवाब बता सकते थे। अगला प्रश्न, श्वसन क्रिया के दौरान खमीर, खमीर मतलब किण्वन की क्रिया के दौरान, किण्वन की क्रिया के दौरान कौन सी गैस उत्पन्न होती है? किण्वन की क्रिया के दौरान कौन सी गैस उत्पन्न होती है? CO2 गैस का उत्पादन होता है, ऐसा आप यहाँ से जान चुके हैं। पीछे यदि आप मेरे साथ कंटिन्यू बने हुए होंगे तो आप ऐसी बात को बता पा रहे होंगे। चलिए तो अंतिम प्रश्न पे हम चर्चा करते हैं यहाँ से, यह भी पुलिस के एग्जाम में ही पूछा गया है। ग्रीन हाउस प्रभाव किस गैस की वायु में सांद्रता बढ़ने से होती है? यदि CO2 जो गैस होती है, यदि CO2 गैस की सांद्रता वायुमंडल में बढ़ने लगे तो पृथ्वी का जो तापमान होता है ये तापमान बढ़ने लगता है, जिसे ग्रीन हाउस प्रभाव से संबंधित माना जाता है। तो यहाँ से आप सही जवाब बता सकते थे CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड है, यदि इसकी इसकी सांद्रता बढ़ने लगे तो क्या होगा? जैसे इसकी सांद्रता बढ़ती है तो पृथ्वी का तापमान यानी कि पृथ्वी जो होती है वो गर्म होने लगती है, जिससे उसका तापमान बढ़ने लगता है, जिससे ग्रीन हाउस प्रभाव से संबंधित माना जाता है। तो इस प्रकार यहाँ से सी आप अपना सही जवाब बता सकते थे। इस प्रकार दोस्तों आज इस छोटे से वीडियो में यदि आप मेरे साथ क्लास के शुरू से यहाँ तक बन पाए होंगे तो CO2 से संबंधित सभी फैक्टरों को आप यहाँ से जान पाए होंगे। इसी प्रकार छोटे-छोटे वीडियोस के माध्यम से आपको जितनी भी गैसें हैं उन गैसों से रिलेटिव आपको कौन-कौन सी बातें आपको ध्यान में रखनी होती हैं और एग्जाम में आपको किस-किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन सभी बातों को हम यहाँ से सीखने वाले हैं। बशर्ते आप मेरे साथ सभी वीडियोस में कंटिन्यू बने रहें। चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, बाकी मुलाकात करता हूँ इसके अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद।